नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप लोगों का मेरी इस नई वीडियो में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हमारे पास है ये कमाल का प्रोडक्ट। आप लोगों को मैं बता दूं, ये जो प्रोडक्ट है वो oraimo की तरफ से आता है और ये एक ऑटोमेटिक आपका soap dispenser है। यानी अगर आप वॉशरूम में सोप वगैरह यूज करते होंगे, सोप का आपके पास डिस्पेंसर होगा, बट वहां पर आपको मैनुअली उसको प्रेस करके सोप को डिस्पेंस करना पड़ता है, जहां पर जर्म्स और कीटाणु के फैलने के ज्यादा चांसेस रहते हैं। बट ये जो आपको soap dispenser मिलता है ये ऑटोमेटिक मिलता है, चार्जेबल मिलता है और इसके थ्रू आप जो है ऑटोमेटिकली आपका जो सोप है वो बाहर आ जाएगा जैसे ही आप इसके अपना हाथ जो है इसके पास में लेकर आएंगे। इसके अंदर सेंसर मैकेनिज्म होता है और उसके थ्रू ये काम करता है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी को अनबॉक्स करेंगे और देखेंगे एक्चुअली में ये oraimo की तरफ से जो प्रोडक्ट मिलता है कैसा मिल जाता है और आप लोगों को खरीदना चाहिए या फिर नहीं। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। बॉक्स की बात करें तो कुछ इस तरीके का आपको बॉक्स देखने को मिलता है। सामने की तरफ आपको प्रोडक्ट का जो भी डिजाइन है वो आपको देखने को मिल जाता है, ऊपर ब्रांडिंग मिलता है और नीचे आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ मिलता है no touch and more hygiene. तो आप लोग समझ सकते हैं ये कितना ज़्यादा आपके लिए यूजफुल हो सकता है अगर आप जो है कोई भी जर्म्स वगैरह फैलने से आपके घर में बचा सकता है। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे सारे ही आपको फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे यहाँ पर इंफ्रारेड सेंसर मिलता है जिसके थ्रू ये काम करता है। उसके बाद two level of soap dispensing मिल जाता है आपको, वो मैं आप लोग को दिखाऊंगा यूज़ करके किस तरीके से होता है। यहाँ पर आप थ्री थाउजेंड टाइम्स इसको यूज़ कर सकते हैं, ये जो कंपनी है क्लेम करती है। बाकी यूज़ करने पे पता लगेगा। I P x five वहाँ पर वाटर प्रूफ आपको मिल जाता है। उसके बाद सिंपल और मॉडर्न डिज़ाइन देखने को मिलता है। प्राइसिंग की बात करें तो बॉक्स पे जो प्राइस मेंशन है वो है चौबीस सौ निन्यानवे रुपये, बट इसको आप ऑनलाइन परचेज कर पाएंगे चौदह सौ निन्यानवे रुपये में। इसका बेस्ट Buy link मैं डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दूंगा, अगर आप लोगों को ये प्रोडक्ट अच्छा लगेगा तो आप वहां से जाके इसको खरीद सकते हैं। तो चलिए जल्दी से सील को ओपन करते हैं और चेक करते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या चीज़ें मिल जाती है। सो बॉक्स को ओपन करते ही सबसे ऊपर यहाँ पर हमें यूज़र मैनुअल रखा हुआ मिल जाता है, जिसमें आप लोग देख सकते हैं इसको किस तरीके से यूज़ करना है, वो सारी चीज़ें इसमें लिखा हुआ मिल जाता है। इसको साइड में करते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमारा मेन प्रोडक्ट मिलता है और बाकी आप लोग देखेंगे बॉक्स बिल्कुल खाली है। तो सिर्फ और सिर्फ ये मेन प्रोडक्ट हमें देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पर काफ़ी डिज़ाइन जो है वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है। बहुत ही अच्छा यहाँ पर इसका डिज़ाइन बनाया गया है, अगर आप लोग देखेंगे बहुत कमाल का डिज़ाइन लग रहा है। और यहाँ पर आपको एक केबल दी गई है जिसके थ्रू आप इसको चार्ज कर पाएंगे। यहाँ पर पीछे की साइड आपको चार्जिंग के लिए पोर्ट मिल जाता है, जो कि माइक्रो यूएसबी है। यहाँ पर अगर टाइप सी होता तो थोड़ा ज़्यादा बेहतर मुझे लगता, बट फिर भी यहाँ पर ठीक है, यहाँ से आप इसको चार्ज कर पाएंगे। और ऊपर की तरफ आपको यहाँ पर एक बटन देखने को मिलता है, जो कि एक्चुअली में एक फिजिकल बटन नहीं है, टच सेंसर है। इस पर आप बस टैप करेंगे और ये काम करने वाला है। यहाँ की तरफ आपको नोजल मिल जाता है जिसके थ्रू जो है आपका सोप डिस्पेंस होगा। और इधर आप लोग देख सकते हैं मोड्स मिल जाते हैं, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ था बॉक्स पे, यहाँ पे टू मोड्स मिलते हैं, टू लेवल। तो यहाँ पर अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो I think यहाँ पर कम सोप डिस्पेंस होगा, और अगर आपको ज़्यादा सोप डिस्पेंस करना है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है।
और बात करूँ यहाँ पर सोप की, तो I think यहाँ पर आपको सोप पहले से डाला हुआ नहीं मिलता है इसमें। ये देख सकते हैं ये खाली है, तो इसमें हमें सोप बनाकर डालना पड़ेगा, उसके बाद ही ये काम करेगा। और यहाँ पर एक पाइप दिया गया है, इसके थ्रू जो है ये पूरा वर्क करता है। तो चलिए सारी चीज़ें हम लोग सेटअप करते हैं और चेक करते हैं कि एक्चुअली में ये प्रोडक्ट जो है कैसे काम करता है और कितना बढ़िया यहाँ पर लगता है। सो, इसकी चार्जिंग की बात करें तो इधर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैंने पीछे प्लग इन कर दिया है और अभी ये चार्ज हो रहा है। और चार्ज होते समय आपको कुछ इस तरीके की रेड लाइट देखने को मिल जाएगी, तो इसके थ्रू आप इसको चार्ज कर पाएंगे। सो, यहाँ पर हमने ये देख सकते हैं ऊपर वाला पार्ट भी फिक्स कर लिया है और इसको अभी थोड़ा सा हमने चार्ज किया तो देख लेते हैं ये ऑन होता है कि नहीं। तो यहाँ पर आपको टू सेकेंड तक प्रेस करना है और आप देख सकते हैं यहाँ पर वाइट लाइट आ गई थी और यानी ये ऑन हो चुका है। सो, दोस्तों इसको टेस्ट करने के लिए हम लोग आ गए अपने वॉशरूम में और इसको हमने सेटअप कर लिया है और ऑन करके भी रखा है। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, इसके अंदर जो आपको लिक्विड फिल करना है वो आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर फोमिंग करके एक लिक्विड आता है। यहाँ पर ये जो हैंड वॉश है ये आपका फोमिंग वाले में सपोर्ट करता है। इधर आप देख सकते हैं फोमिंग हैंड वॉश यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाता है और यहाँ पर ऊपर आप देखेंगे तो लिखा हुआ मिलता है refill only for foaming pump. तो फोमिंग पंप होगा उसी में ये वाला लिक्विड जो है काम करता है। तो इसके लिए ये कंपेटेबल है, आप इसको चाहें तो परचेज़ कर सकते हैं इस वाले लिक्विड को, ठीक है। तो इसको हमने यहाँ पर अभी फिल कर लिया है, तो इसको मैं फ़िलहाल के लिए साइड में कर देता हूँ और आ जाते हैं इसके ऊपर जिसको हमें टेस्ट करना है अपने प्रोडक्ट के ऊपर। इसको ऑन करके हमने रखा हुआ है। लेवल्स की बात करो तो यहाँ आप देख सकते हैं नीचे जहाँ आपको दो लेवल देखने को मिल जाता है। जो नीचे वाला है वहाँ पर आप लोग देख पाएंगे थ्री ड्रॉप्स आपको देखने को मिलेगा, यानी अगर हाथ मैं इस लेवल पे लेकर जाता हूँ तो ज़्यादा फोम बाहर आएगा। और यहाँ पर ऊपर एक और लेवल है जहाँ पर सिंगल ड्रॉप बना हुआ है, यानी अगर यहाँ पर मैं हाथ लेके जाऊँगा तो यहाँ पर कम फोम जो है बाहर आएगा। तो तो चलिए इसको टेस्ट करते हैं और अपना हाथ मैं यहाँ पर लेकर जाता हूँ और आप लोग देखिए कितने अच्छे तरीके से ये काम करता है। सो ये देख सकते हैं कितना अच्छा यहाँ पर फोम बाहर आ गया है और बिल्कुल परफेक्टली काम करता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। मैंने इसको बहुत बार टेस्ट करके देखा है। आप लोग देख सकते हैं मैं यहाँ पर नज़दीक हाथ ले जाऊँगा तो कम फोम बाहर आएगा और थोड़ा सा दूर रखूँगा तो ज़्यादा फोम बाहर आएगा। और आप लोग देखिए कितनी अच्छी क्वांटिटी में यहाँ पर फोम आ जाता है और इससे आप आराम से यहाँ पर हाथ धो पाएंगे। तो बहुत अच्छे से काम करता है, कोई प्रॉब्लम आप लोगों को नहीं आने वाली है। आपको अगर इसको परचेज़ करना हो तो इसका लिंक जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। ओवरऑल काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट लगा है मुझे ये। आप लोगों को अगर परचेज़ करना है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाकर आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। सो दोस्तों मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कर दीजिएगा और प्रोडक्ट अच्छा लगा हो तो सब नीचे लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप इसको परचेज़ कर लीजिएगा। तो मिलेंगे अपने नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।